Skin whitening treatment यानी कि त्वचा को गोरा करने का उपचार, फिर चाहे आपके चेहरे की त्वचा हो या फिर आपके शरीर की त्वचा हो। आज के इस वीडियो में एक ऐसा असरदार घरेलू नुस्खा बताऊंगा जो कि यह घरेलू नुस्खा केवल दो बार के लगाने से ही आपको इसका असर 100% आपकी स्किन में, आपके चेहरे पर देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इसे कब और कितनी मात्रा में लगाना है और उसके बाद बताऊंगा आपको इसको किस तरीके से तैयार करना है। यह रेमेडी बहुत ही ज़्यादा असरदार है, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक आपको अब भी करना है क्योंकि आप लास्ट में भूल जाते हैं, इसलिए फ्रेंड्स आपको अब भी हर लाइक तो कर ही देना है। तो चलिए फ्रेंड मैं आपको बताता हूँ इसको कब लगाना है। इसे आप दिन में किसी भी टाइम लगा सकते हैं, जब भी आप फ्री रहे आप इसको लगा सकते हैं। और इसको लगाने के बाद आपको धूप में बिल्कुल नहीं निकलना है। आप अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं और अपनी फुल body skin पर भी लगा सकते हैं। जब आप अपनी body skin पर लगाएं तो इसकी मात्रा आपको डबल ट्रिपल कर देनी है और जब आप अपने चेहरे पर लगाएं तो चेहरे पर कितनी मात्रा में लगाना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको एक कप पानी लेना है। एक कप पानी में आप केवल एक चम्मच चावल भिगो दें और लगभग आप इसको 30 मिनट भिगोए रखिए और 30 मिनट के बाद फिर आपको उस पानी में से सिर्फ एक चम्मच पानी निकाल लेना है। उस एक चम्मच पानी को निकाल के आप एक छोटी सी कटोरी में रख लीजिए और आपको उसमें एक चम्मच नींबू का रस और ऐड कर देना है। और फिर आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एक और है, वो और आपको इसको मिला देनी है इसमें और फिर इसके बाद आपकी रेमेडी तैयार है। लेकिन मैं आपको पहले बता देता हूँ, जिस दिन आप इस रेमेडी को आप अपने फेस स्किन पर या फिर आप अपनी body skin पर लगाएं, आपको साबुन बिल्कुल भी नहीं लगानी है और साबुन बिल्कुल भी नहीं लगानी है। और दिन में आपको एक बार भी फेस वॉश से चेहरा नहीं धोना है। रात में आप भले ही धोएं लेकिन दिन में आपको एक बार भी फेस वॉश से चेहरा नहीं धोना है। अब आप उस कटोरी में एक चम्मच बेसन मिला के आप थोड़ा सा आप उसमें पानी मिला लें ताकि यह एक फेस पैक की तरह बन के रेडी हो जाए, ताकि आपका जो फेस पैक आपने बनाया है वो गाढ़ा नहीं रहे। और फिर आप अपने चेहरे पर इसको 15 से 20 मिनट लगाए रखें। 15-20 मिनट लगाने के बाद फिर आपको जब आप इसको साफ़ करें तो थोड़ा सा पानी से पहले आप अपने चेहरे को गीला कर लें। फिर गीला करने के बाद अपने हाथ से ऊपर नीचे स्क्रब करते हुए इस फेस पैक को पहले साफ़ कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से, ताज़ा पानी से आपको अपना चेहरा धो लेना है। 18 साल से जितने भी ऊपर वाले लड़का लड़कियां हैं सब इसको लगा सकते हैं। इसको लगाने से आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। सप्ताह में केवल एक दिन ही आपको लगाना है। और कुछ यदि आपको वीडियो में समझ नहीं आया है तो कमेंट में ज़रूर पूछना, मैं आपको तुरंत ही रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।